बागेश्वर धामे कीजे दोस्तों एक प्रेत आत्मा को बाबा ने कैसे निकला पूरा देख कौन है यह का हुआ है क्या नाम है बच्ची का क्या हुआ है पड़े लिखे हो और बड़ी आप किसी को हम बुला लें कोई भी पड़ा लिखाओ पढ़ना चाहता हो तो रंता चाहे प्रेत आत्मा इस बच्चे के अंदर थी तो दोस्तों देखो किस परकार सन्या शी बाबा ने इस आत्मा को यहां से निकाल दिया आत्मा पड़े को आप तो सैंस पड़े हैं आप ने चुटे आज के जमाने में ऐसा हो सकता कोई बिना बताए पहले से पूरी जांचन लिख दे साइंस में है ऐसा कोई साइंस में तो ऐसा नहीं है जांचों के बाद ही बताते हैं जांचों के बाद लेकि हम बिना जांच के लेके हैं बैठी कहा है कौनों मसीन नहीं लगाई या और हम धरें कहा है के नहीं दिक्कत कहा है पढ़िये, बेटी को पूरे सरीर में दिक्कत बनी है, खून की कमी, पीलिया बनने के बाद कमजोरी बनी, दिनारी खिलाई गई, जो लीवर पर अफेक्ट है, दो हजार उनाईस से कैंसर बन गया, करपा हो जाएगी, आसीरवार है। में खिलाई है बच्ची को, दो हजार उनाईस से लाक्ट से दिक्कत पेट दर्द सुरू हुआ, बाद में पर पेट में एंठन बनी, फिर उल्टी होना सुरू हुआ, फिर खाना पचना बंद हुआ, इसके बाद पर जाचों में अभी तीन माहें पूर्व में कैंसर आया है। क्या यही हुआ, एकदम सही, दुस्मनी के कारण यह सब किया गया, हनमान जी कृपा करेंगे, अब जो हो गओ सो हो गओ, लेकिन पीलिया भी यह बनो, हाँ या ना, पीलिया भी बनो, हमाई जांच में लगो, तुम बताओ, तुमें बताओ डाप्तर ने, हमाई जांच में आओ पीलिया भी बना, आराम लग जाओ आशीर बाद है, बोलियो सन्याति वाबा गुर्दय भगवाने की, अनवान जी महराजी की, जैजे स्री राभ, जैजे स्री राभ, जैजे स्री राभ, वहाँ पीछे बैठिये, ये बागे सुर बाला जी के दरवार की, महमा है, इसल पर भी ने पतो लगा था कि कौन सी बीमारी है, जै महराज बरेते चत्र है, कौनों मसीन हसीन में डारत नहीं हो, बता देत कि जा बीमारी है,